अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ बहुत ही यूज़फुल चीज़ के इस्तेमाल का तरीका शेयर करने जा रही हूँ। अगर आप baking के शौकीन हैं तो तब तो आपके लिए ये चीज़ बहुत ही यूज़फुल है। इसके अलावा किचन की हर चीज़ में काम आने वाली है, तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। इसमें मैं इसके इस्तेमाल का तरीका और कहाँ से मिलेगी उसका सारा बताऊँगी। और इसके अलावा अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो जी आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ measuring scale के इस्तेमाल का तरीका। ये देखिए जी, इस तरीके का स्केल है, ये इस तरह का इसका बॉक्स होता है और इसका लिंक जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहाँ से ऑर्डर कर सकते हैं। तो ये इसके पीछे इस तरीके से सेल्स डलते हैं, इसमें खोल के इसमें सेल डाल लें और उसके बाद जी इसे चलाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसके ये चार मोड्स हैं, यहाँ है ज़ीरो, उसके बाद ये ग्राम्स है और ये ऑन्स में आ जाता है। ऑन्स baking में जो मेज़र करते हैं ऑन्स में भी अक्सर मेज़र किया जाता है। यहाँ से हम स्टार्ट कर लेते हैं इसे। तो सबसे पहले अगर एरो इस साइड पे है तो ये ग्राम्स में होगा, फिर उसके बाद ये दरमियान में मोड का बटन दबाएंगे तो एरो नीचे आ जाएगा, तो इसका मतलब ये ऑन्स में आ जाएगा अगर आपने ऑन्स में मेज़र करना है। फिर उसके बाद दोबारा से हमने इसे मोड दबाया तो ये जो है ये दोबारा से ज़ीरो हो गया, मीन्स ग्राम्स में आ गया। तो चलें जी, अब इसे इस पर मैं आपको कोई चीज़ मेज़र करके भी दिखा देती हूँ। ये मैंने इस पर एक कप रख लिया है, तो ये कप का वेट बता रहा है थ्री हंड्रेड थर्टी वन ग्राम्स। तो इसका मतलब अभी तक ये कप का वेट बता रहा है। तो अब हमने कप के अंदर किसी और चीज़ का वेट करना है तो हम इसे टेयर कर देंगे। सबसे पहले ये देखें जी, हम इसे टेयर करेंगे तो ये कप का जो वज़न है वो ज़ीरो कर देगा। उसके बाद हमने जो चीज़ इसमें डालनी है वो मेज़र करके डालें। फॉर एग्जांपल मैंने पानी मेज़र करना है तो अब मैं इसमें पानी डालूंगी और इसके बाद जी इसे मेज़र कर लूँगी। तो अब ये फिर सिर्फ पानी का वेट बताएगा, कप का वेट नहीं बताएगा। ये देखिए जी, कितना आसान है measuring scale को इस्तेमाल करना। आप इसे अपने kitchengadgets में लाजमी शामिल करें, आप इस पर हर चीज़ मेज़र कर सकते हैं। परफेक्ट baking के लिए आपके पास ये होना लाजमी है। तो उम्मीद है आपको इसके इस्तेमाल का अच्छे तरीके से तरीका समझ में आ गया होगा। अब मैं आऊँगी अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।